नमस्ते दोस्तों, मैं आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel NT india में। और आज हम बात करने वाले हैं कि ट्विटर पर कुछ अकाउंट सस्पेंड हुए हैं, उनकी हिस्ट्री क्या है, वो क्या कर रहे थे और वो किस तरह से देश में दंगे फैलाने का काम कर रहे थे फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के नाम पर। और सबसे बड़ी बात, वो सभी के सभी लिबरांडू थे, जिहादी लेफ्टिस्ट थे। दोस्तों, वैसे तो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के नाम पर आप इस देश में कुछ भी कर सकते हैं। प्रधानमंत्री को गाली दीजिए, गृह मंत्री को गाली दीजिए, किसी नेता को गाली दीजिए या फिर किसी भी संवैधानिक पद पर बैठे हुए आदमी को आप गाली दे सकते हैं। लेकिन ऐसा पहली बार हुआ है कि जब amit shah ने फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के रखवालों और उनकी जो बात करने वालों पर अपना डंडा चलाया है। दोस्तों, kissan andolan में किसानों को भड़काने और kissan andolan में हिंसा का समर्थन करने वाले करीबन IT ministry ने 250 अकाउंट्स को टेम्परेरी होल्ड कर दिया है। बताया जा रहा है कि यह गृह मंत्रालय के आदेश पर हुआ है। असल में पिछले 2 महीने से ये 250 अकाउंट गलत जानकारी फैला रहे थे। इतना ही नहीं, इन्होंने इन अकाउंट से मोदी प्लानिंग फार्मर जेनोसाइड करके एक ट्विटर हैशटैग भी चलाया था। शनिवार को ये हैशटैग ट्विटर पर ट्रेंड कर रहा था। इसमें से कई ट्वीट विदेशों से, जैसे सऊदी अरेबिया, लंदन और अमेरिका से आ रहे थे और सबसे ज़्यादा जो ट्वीट आए थे वो आए थे पाकिस्तान के अकाउंट से। तो आप खुद सोच सकते हैं कि जब पाकिस्तान इस चीज़ को सपोर्ट कर रहा है तो ये देश के लिए कितनी खतरनाक है। और अभी 2 दिन पहले इमरान खान ने इस kissan andolan को पूरी तरह से सपोर्ट भी किया था और बाइडन से बोला था कि इस पर अपनी दखलंदाजी दें। सस्पेंड होने वाले कई अकाउंट्स में से जो प्रमुख अकाउंट है वो है एक जिहादी मैगजीन है जिसका नाम है कारवां मैगजीन। एक लिब्रांडुओं का चहेता सुशांत सिंह है, विश्व सुंदरी संजुक्ता वसु है, एक कोई हंसराज मीना करके है और कई जिहादी और किसान नेता हैं। तो अब बात करते हैं जो ये अकाउंट्स बंद हुए हैं इनकी हिस्ट्री क्या है और इन्होंने अपने अतीत में क्या ऐसे काम किए हैं जिससे पता लगता है कि ये पूरी तरह से एंटी हिंदू हैं और एंटी बीजेपी हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं हम कारवां मैगजीन की। यह एक वामपंथी दलालों की पत्रिका है जो हमेशा झूठी खबर और मोदी को टारगेट करने में लगी रहती है। जनवरी 2019 में जो हमारे राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल जी हैं, उनके बेटे के खिलाफ इन्होंने एक गलत खबर छापी थी कि वो उनके पास बहुत ज़्यादा काला धन है। जब कोई सबूत नहीं मिला तो विवेक डोभाल ने इनके खिलाफ एफआईआर की थी। इससे पहले समझौता एक्सप्रेस के आरोपी असीमानंद पर क-, जो कारवां मैगजीन है उन्होंने झूठे और गंभीर आरोप लगाए थे।
कारवां मैगजीन ने Samjhauta express, Ajmer blast, Malegaon blast और मक्का मस्जिद ब्लास्ट में हुए धमाकों में आरएसएस को पूरी तरह से जिम्मेदार बताया था, जबकि इनके पास ना कोई सबूत था। तो कुल मिला के जो कारवां मैगजीन है यह पूरी तरह से हिंदू विरोधी और हिंदू फोबिक मैगजीन है, जो बहुत समय से हिंदू और मोदी सरकार को टारगेट कर रही है। अभी दिल्ली में भी जो kissan andolan में दंगे हुए थे उसमें इस मैगजीन ने झूठी खबर फैलाई, जिसकी वजह से ट्विटर को इसका ऑफिशियल अकाउंट सस्पेंड करना पड़ा। एक है संजुक्ता बसु, यह जिहादन वामपंथन जो तथाकथित हिंदू है, ये वही वामपंथन है जिसने कहा था मुझे केवल मस्जिद चाहिए। और जहां आपको देश विरोधी ताकत दिखेंगी, जहां आपको देश तोड़ने वाली ताकत दिखेंगी, वहां आपको इसका भयंकर चेहरा दिखेगा ही दिखेगा। चाहे वो शाहीन बाग हो, kissan andolan हो या फिर कोई भी मूवमेंट हो, आपको वहां पर ये जिहादन वामपंथन दिखी जाएगी। एक और बंदा है जिसका अकाउंट सस्पेंड हुआ है, उसका नाम है हंसराज मीना। अब ये क्या चीज़ है, कौन है, क्या सेलिब्रिटी है, कोई नेता है, इसके बारे में मुझे कुछ नहीं पता। बस इतना पता है कि इसकी दुकान सिर्फ मोदी को गाली देने से चल रही है और यह पूरा दिन कुछ नहीं करता। इसका सिर्फ एक ही टारगेट है कि मोदी को किसी भी तरह से आदिवासी और मुसलमान विरोधी बताया जाए। लेकिन जब पाकिस्तान से आए ग्यारह आदिवासी इसी के इलाके में मार दिए जाते हैं संदिग्ध तरीके से, तब ये गहलोत सरकार पर कोई भी सवाल नहीं उठाता, ना कहता है कि गहला गहलोत सरकार इसके खिलाफ कोई इंक्वायरी करे। तो आप देख सकते हैं कि जितने भी मैंने अब तक आपको बंदे बताए पूरी तरह से दोगले हैं, वामपंथी लिब्रांडू हैं। एक और अकाउंट सस्पेंड हुआ है जिसका नाम है आसिफ खान, मोहम्मद आसिफ खान। तो यह तो नाम से ही जिहादी और आतंकवादी है, तो आप समझ गए होंगे इसका अकाउंट क्यों सस्पेंड हुआ है। इसके बारे में कुछ ज़्यादा बात नहीं करना चाहता। एक है वामपंथियों का चहेता सुशांत सिंह। उसने हाल ही के दिनों में जितना मोदी का विरोध किया है ना, वह अपने आप में बहुत ही काबिल तारीफ है। इसका कोई जवाब ही नहीं है। किसानों को भड़काना, शाहीन बाग जाना और ट्विटर पर राइट विंग के अकाउंट्स को बंद करवाने के लिए इसने एक टीम भी बना रखी है जिसका नाम है टीम साथ, जिसने हमारे अंकुर आर्य जी को भी टारगेट करने की कोशिश की थी, लेकिन इन्हें पता नहीं था किससे भिड़ रहे हैं। बाकी चाहिए किसानों का कितना भी सपोर्ट कर रहे हैं, लेकिन इनकी आने वाली किसान फिल्म को अभी पंजाब में किसानों ने ही बंद करवा दिया था, कह दिया था शूटिंग नहीं होने देंगे। तब ये रो रहे थे कि हाय हाय मैं तो तुम्हारा सपोर्टर हूँ, मेरी मेरी फिल्म क्यों बंद करवा रहे हो। तो देखो ये जो खालिस्तानी है किसी के सगे नहीं है। इन्होंने जो इनकी चमचागिरी कर रहा है सुशांत सिंह, इसका ही अकाउंट, इसका ही जो फिल्म है उसको ही बंद करवा दिया था। इसके अलावा प्रसार भारती के सीईओ का भी अकाउंट होल्ड कर दिया गया है। सवाल यह है कि पिछले दो महीने से ये जो आग लगाने वाले अकाउंट हैं, इन्हें सरकार की कार्रवाई की मांग के बाद भी सिर्फ होल्ड किया गया है, परमानेंट सस्पेंड नहीं किया गया।
शायद अगर ये कोई राइट विंगर अकाउंट होते तो इनको पक्का परमानेंट बंद कर दिया होता, लेकिन इन सारे जिहादी वामपंथियों के अकाउंट बंद होने पर जितने वामपंथी बागड़ बिल्ले हैं छातियाँ पीट रहे हैं जैसे उनके बापों के अकाउंट बंद हो गए हों। लेकिन जब ट्रंप जैसे नेता का अकाउंट पूरी तरह से बैन किया जा सकता है तो इन जिहादियों का क्यों नहीं हो सकता? क्या ये ट्विटर का दोगला चेहरा नहीं है कि 2 महीने से भड़काने वाले राहुल गांधी, केजरीवाल के अकाउंट अब भी चल रहे हैं? और इतना ही नहीं, केजरीवाल तब उन्हें पानी, खाने पीने की सुविधा भी भेज रहा है और पंजाब सरकार से यह दरख्वास्त कर रहा है कि वहाँ पर सुरक्षा भेजें किसानों के लिए। बाकी दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और पहली बार अगर मेरे चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। जय श्री राम दोस्तों, जय हिंद।